नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 नवंबर शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से राष्ट्रीय लोक अदालत का आयोजन शनिवार को किया जाएगा। ये लोक अदालत राजस्थान हाई कोर्ट की जोधपुर और जयपुर पीठ के साथ ही प्रदेश के सभी अधीनस्थ न्यायालयों के साथ ही राजस्व कोर्ट, उपभोक्ता मंच एवं अन्य प्रशासनिक अधिकरणों में किया जाएगा। जयपुर में लोक अदालत का शुभारंभ हाईकोर्ट की न्यू बिल्डिंग के परिसर में सुबह दस बजे होगा। लोक अदालत में कोर्ट में लंबित राजीनामा योग्य फौजदारी प्रकरण, एनआई एक्ट के मामलों के साथ ही विभिन्न प्रकरणी का स्थानीय निकायों से जुड़े मामलों को आपसी सहमति से निपटाया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में जजों की नियुक्ति को लेकर केंद्र सरकार को फटकार लगाई है। कोर्ट ने कहा कि जजों की नियुक्ति को लेकर जो नाम अब तक पेंडिंग रखा है वो मंजूर नहीं है। कोर्ट के मुताबिक सरकार ना तो नामों की नियुक्ति करती है और ना ही अपनी आपत्ति के बारे में बताती है। सरकार के पास दस नाम भी लंबित हैं जिन्हें सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने दोहराया है। इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने लॉ सेक्रेटरी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने वरिष्ठ अध्यापक प्रतियोगी परीक्षा 2022 के परीक्षा आयोजन तारीखों की घोषणा कर दी है। अजमेर मुख्यालय पर आयोग के सचिव एच एल अटल ने बताया कि परीक्षा का आयोजन 21 से 27 दिसंबर तक किया जाएगा। परीक्षा के लिए विभिन्न विषयों के कुल 9,760 पदों के लिए होने वाली इस परीक्षा की सुगमतापूर्वक कराने हेतु आयोग ने इन्हें ए से सी के तीन ग्रुपों में बांटा है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने प्राध्यापक भर्ती परीक्षा के तहत अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र अपलोड कर दिए हैं। आयोग परीक्षा के लिए आवंटित जिलों की जानकारी पहले ही अपलोड कर चुका है। सचिव हरजीलाल अटल ने बताया कि परीक्षा 15 से 17 नवंबर तक अजमेर, जयपुर और जोधपुर जिला मुख्यालय पर कराई जाएगी। 15 नवंबर सुबह 9 से साढ़े दस बजे तक सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन विषय की परीक्षा होगी। इसी दिन दोपहर दो से पाँच बजे तक हिंदी विषय की परीक्षा होगी। 16 नवंबर सुबह 9 से दोपहर 12 बजे तक अंग्रेजी और दोपहर 2 से 5 बजे तक सामान्य व्याकरण विषय की परीक्षा होगी। इसी प्रकार 17 नवंबर सुबह 9 से 12 बजे तक साहित्य और दोपहर 2 से शाम के 5 बजे तक व्याकरण विषय की परीक्षा होगी। राजस्थान में आम व्यक्ति को आठ रुपए में सुलभ होने वाला इंदिरा रसोई का खाना कई माननीयों को पसंद नहीं आ रहा है, जबकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत खुद पिछले डेढ़ माह में दो बार इंदिरा रसोई का स्वाद ले चुके हैं। माह में कम से कम एक बार इंदिरा रसोई में खाना खाने की मुख्यमंत्री की नसीहत के उपरांत भी अधिकांश जनप्रतिनिधि दूरियाँ बनाए हुए हैं। मजे की बात तो यह है कि इसमें सत्ता पक्ष के विधायक भी शामिल हैं। कई विधायक तो ऐसे हैं जिन्होंने उद्घाटन के दौरान महज रस्म निभाई। नगर निकाय व पंचायती राज जनप्रतिनिधि और संगठन के पदाधिकारी भी इंदिरा रसोई तक कम ही पहुंच रहे हैं। भारत रत्न मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर शुक्रवार को झालाना जंगल पहुंचे। यहां उन्होंने इंटरप्रिटेशन सेंटर देखा और जंगल की जानकारी ली। सचिन दोपहर करीब सवा बारह बजे मुंबई रवाना होने के लिए होटल से रवाना हो गए। एयरपोर्ट जाते वक्त वे पौने एक बजे झालाना जंगल पहुंचे। यहां उन्होंने जंगल सफारी नहीं की, लेकिन वे इंटरप्रिटेशन घूमे। उन्होंने यहां लगे पैंथर्स की फोटोज देखी और सराहा।
साथ ही उन्होंने जंगल से जुड़ी बातें भी पूछी। इस दौरान सचिन ने झालाना जंगल की तारीफ की और इसे वंडरफुल फॉरेस्ट बताया। उन्होंने कहा कि इस बार समय की कमी के कारण जंगल घूमने की ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी, लेकिन दोबारा जब भी आएंगे सफारी जरूर करेंगे। महाराजा सूरजमल ब्रिज विश्वविद्यालय से संबद्ध धौलपुर और भरतपुर जिलों के अठहत्तर हजार विद्यार्थियों को दो महीने से अंक तालिका का इंतजार करना पड़ रहा है। पहले छात्रवृत्ति के आवेदनों में परेशानी आ रही थी, लेकिन अब तक अंक तालिका नहीं आई है। विश्वविद्यालय ने स्नातक के तीनों वर्ष का परीक्षा परिणाम तो करीब दो माह पहले ही घोषित कर दिया, लेकिन अभी तक विद्यार्थियों की मूल अंक तालिकाएं संबंधित कॉलेजों को नहीं भेजी गई है। राजस्थान में सरकारी स्कूलों की कक्षा एक से आठ तक के करीब सतासठ लाख बच्चों को बाल गोपाल दूध और निःशुल्क यूनिफॉर्म योजना का शुभारंभ पंद्रह नवंबर को किया जाएगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत योजना को शुरू करेंगे। राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद की ओर से योजना के शुभारंभ की तैयारियां शुरू कर दी गई है। कार्यक्रम एसएमएस स्टेडियम में प्रस्तावित किया गया है। इस दिन करीब पाँच हजार बच्चों को बुलाया जाएगा। राजस्थान विधानसभा में राजस्थान के राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक विकास को दर्शाने वाले डिजिटल म्यूजियम को चौदह नवंबर को खोला जा रहा है। एक माह तक स्कूली और कॉलेज के विद्यार्थियों के लिए निःशुल्क प्रवेश रहेगा। डिजिटल म्यूजियम सप्ताह में एक दिन ये बंद रहेगा। स्पीकर सीपी जोशी ने विधानसभा में मीडिया से बातचीत में इस म्यूजियम के बारे में जानकारी दी और इसका प्रस्तुतिकरण भी किया। उन्होंने कहा कि इसे राजनीतिक आख्यान संग्रहालय नाम दिया गया है। इसमें विधानसभा में अंदर सदन का दृश्य भी दिखाया गया है। इसके अलावा पूर्व मुख्यमंत्रियों, पूर्व विधानसभा अध्यक्षों का सिलिकॉन से बने स्टैच्यू भी बनाए गए हैं जो जीवन से दिखाई देते हैं। उन्होंने कहा कि डिजिटल म्यूजियम में राजस्थान के अतीत और वर्तमान राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक इतिहास को दर्शाया गया है। कांग्रेस के विधायकों ने अपनी ही पार्टी के नेताओं के विरोध में जाकर करीब डेढ़ महीने पहले इस्तीफे दे दिए थे। इन इस्तीफों को स्वीकार किए गए या फिर अस्वीकार किए गए, इन इस्तीफों को प्रोसेस में लाया भी गया या फिर नहीं, ऐसे कई सवाल आज भी अनुत्तरित हैं। इस मामले को लेकर विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी एक शब्द भी बोलने को तैयार नहीं हैं। भारत निर्वाचन आयोग की ओर से एक जनवरी 2023 के संदर्भ में विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। ये आठ दिसंबर तक चलेगा। अगले साल एक अक्टूबर को 18 साल पूर्ण करने वाले युवा भी इस दौरान अपना नाम मतदाता सूची में जुड़वा सकेंगे। निर्वाचन अधिकारी मनमोहन शर्मा के अनुसार बुधवार को एकीकृत फोटोयुक्त मतदाता सूचियों का प्रारूप प्रकाशन किया गया। कोई भी कार्यकर्ता या मतदाता आठ दिसंबर तक इस पर दावे या आपत्तियां पेश कर सकेंगे। चुनाव आयोग ने पहली बार इस कार्यक्रम में नया प्रावधान किया, जिसके अनुसार आगामी एक जनवरी 2023 के अलावा अगले साल एक अप्रैल, एक जुलाई और एक अक्टूबर को 18 साल पूरा करने वाले युवा भी अपना नाम मतदाता सूची में दर्ज करा सकेंगे। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने उच्च शिक्षा संस्थानों में चार साल के ग्रेजुएशन कोर्स के नियम तैयार कर लिए हैं। अगले पंद्रह दिन में इन्हें जारी कर दिया जाएगा। इस योजना में 2023-24 सत्र में दाखिला लेने वाले विद्यार्थी ही नहीं, जो तीन साल के ग्रेजुएशन कोर्स में दाखिला ले चुके हैं, उन्हें भी चार साल की डिग्री लेने का मौका मिल सकता है।
राजस्थान में भले ही अभी तक चीते नहीं आ सके हैं, लेकिन एमपी के चीते भी प्रदेश में वाइल्ड वाइज टूरिज्म को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं। सितंबर माह में एमपी के क्रूनो अभ्यारण्य में नामीबिया से आठ चीतों को एमपी के कुनो अभ्यारण्य में शिफ्ट किया गया था। इनमें से दो चीतों को तो अब बड़े एनक्लोजर में भी शिफ्ट कर दिया गया है। ऐसे में जब क्रोनो के जंगल में पूरी तरह से चीतों की दहाड़ गूंजेगी तो ये दहाड़ न केवल मध्य प्रदेश बल्कि राजस्थान प्रदेश के वाइल्ड लाइफ पर्यटन में भी चार चाँद लगा देगी। राजस्थान में कोटा जिले के किसानों के फसल अवशेषों पराली में आग लगाते हुए पाए जाने पर उनसे जुर्माना वसूला जाएगा। उप निदेशक कृषि विस्तार खेमराज शर्मा ने बताया कि दो एकड़ से कम भूमि वाले कृषकों पर प्रति घटना दो हजार पाँच सौ रुपये, दो से पाँच एकड़ भूमि वाले किसानों से प्रति घटना पाँच हजार रुपये तथा पाँच एकड़ से अधिक भूमि वाले किसानों से प्रति घटना पंद्रह हजार रुपये जुर्माना वसूला जा सकता है। राजस्थान के बावन डिपो मैनेजर्स में से करीब एक दर्जन प्रबंधकों पर जल्द ही गाज गिरने वाली है। कर्जे में डूबी रोडवेज के नए MD Nathmal Didel action mode में नजर आ रहे हैं। रोडवेज मुख्यालय में एमडी ने डिपो की समीक्षा बैठक ली। सूत्रों की माने तो इसमें खराब परिणाम देने वाले मुख्य प्रबंधकों को सोलह सीसी का नोटिस जारी करने के निर्देश दिए गए हैं। जिन डिपो मैनेजर्स को नोटिस जारी होंगे उनकी परफॉर्मेंस तीन स्तर पर जांची जाएगी। पहली कैटेगरी में वे तीन प्रबंधक शामिल होंगे जिन्होंने पिछले एक माह में सबसे कम राजस्व अर्जित किया है। साथ ही दूसरी कैटेगरी में वे शामिल होंगे जिन्होंने ज़्यादा डीजल खर्च किया है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।